नमस्कार दोस्तों, मैं श्रीकांत एक बार फिर से आप सभी का अपने YouTube channel super education में हार्दिक स्वागत करता हूं। जैसा कि हमने आपसे वादा किया था कि आज से आपको लगातार हिंदी की क्लासेस मिलने लगेगी। उत्तर प्रदेश पुलिस, ग्राम विकास अधिकारी या यूपी ट्रिपल एस सी का कोई भी एग्ज़ाम हो जिसमें हिंदी आती हो, उसमें बेहतर तरीके से हिंदी की संपूर्ण क्लासेस प्लेलिस्ट वाइज आपको मिल जाएंगी। तो आज जो हम चर्चा करने वाले हैं वो आज संज्ञा से हम लोग चर्चा करेंगे, संज्ञा से बात करेंगे, जिसमें से जो टॉपिक है आपका वो है आपका व्यक्तिवाचक संज्ञा। संज्ञा का ये पहला पार्ट होगा आपको। इसमें संज्ञा जितने भी पार्ट हैं संज्ञा के, लगभग दो से तीन वीडियो बनेंगे, उसमें हम पार्ट वाइज आपको पढ़ाएंगे, ठीक है। तो संज्ञा में से हम आज सिर्फ चर्चा करने वाले हैं किस पर, आज हम चर्चा करेंगे व्यक्तिवाचक संज्ञा। व्यक्तिवाचक संज्ञा आपकी जानकारी के लिए बता दें कि संज्ञा के व्युत्पत्ति के आधार पर तीन भेद होते हैं और सामान्य पांच भेद होते हैं उसके, ठीक है। जिसमें से एक पार्ट है आपका कौन सा, व्यक्तिवाचक संज्ञा, ये सबसे पहला भाग है, ठीक। व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते किसको हैं, जहां पर किसी एक ही व्यक्ति, वस्तु या स्थान का विशेष बोध होता है उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। आप इसकी डिफिनीशन लिख सकते हैं, जहां पर जहां पर किसी एक ही व्यक्ति, एक ही व्यक्ति या वस्तु कह सकते हैं, या वस्तु या स्थान, यहां पर आप लिख सकते हैं या स्थान, जहां पर किसी एक ही व्यक्ति, वस्तु, स्थान का बोध हो, का बोध हो, बोध हो, उसे हम क्या कहते हैं, उसे भैया कहते हैं हम व्यक्तिवाचक संज्ञा। देखिए इसमें हम चार चीज़ें आपको बताएंगे कि व्यक्तिवाचक संज्ञा होने के कौन-कौन से नियम हैं, तरीके हैं। नंबर एक, देखिए व्यक्तिवाचक संज्ञा में आपको इतना याद रखना है, दोनों को कम, दोनों को तुलनात्मक पढ़ना पड़ेगा, जातिवाचक संज्ञा और व्यक्तिवाचक को तुलनात्मक पढ़ना पड़ेगा। तो वो चार नियम ऐसे क्या, वो चार नियम एक प्रकार से आप कह सकते हो कि चार ऐसी चीज़ें हैं जिनको आप याद रखेंगे जिससे व्यक्तिवाचक संज्ञा आपको क्लियर होगी, ठीक। सबसे पहली बात, जिसके नाम में परिवर्तन कर सकते हैं। नंबर एक देखिएगा, व्यक्तिवाचक संज्ञा होने की कौन-कौन सी संभावनाएं हैं, ठीक। जिसके नाम में परिवर्तन कर सकते हैं, नंबर एक है जिसके नाम में परिवर्तन कर सकते हैं, परिवर्तन कर सकते हैं, कर सकते हैं, उनको भैया हम क्या कहते हैं, व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। देखो एक चीज़ समझ लीजिए, जैसे व्यक्ति विशेष का नाम होता है ना, आप उसको बदल सकते हैं, ठीक है, लेकिन मनुष्य जाति को नहीं बदल सकते। ऐसा नहीं, देखिए बचपन में हमारा नाम दूसरा होता है, जब बड़े होते तो उसी व्यक्ति विशेष का एक एलिमेंट का नाम बदल सकते हैं आप, ठीक है। अब जैसे एक शब्द है राम, यहाँ पर तो आप राम का नाम बदलकर श्याम कर सकते हैं, ठीक है। श्याम का नाम बदलकर आप क्या कर सकते हैं, आप पिंटू कर सकते हैं, ठीक। पिंटू का नाम बदलकर आप क्या कर सकते हैं, आप चिंटू कर सकते हैं। लेकिन अगर लड़का शब्द है, ठीक है, लड़का शब्द है तो लड़का के अंतर्गत उससे संबंधित समस्त जाति का बोध होगा, आप इसको नहीं बदल सकते, ठीक है। अगर शब्द लड़की है, क्या है, अगर लड़की है तो लड़की से संबंधित उसकी समस्त जाति का बोध है, ठीक। किसी लड़की का नाम आप पर्टिकुलर बदल सकते हैं, जैसे सीता है, ठीक, सीता, सीता को आप गीता, गीता नाम धर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं, ठीक। आप गीता को पिंकी रख दीजिए नाम, क्या रख दीजिए, पिंकी रख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। छोटी नाम होता है, है ना, बचपन में कई नाम होते हैं, लोग बिटिया कहते हैं, है ना, तो आप इनका नाम बदल सकते हैं, ठीक। तो जो व्यक्तिवाचक होता है उसी का नाम हमेशा बदलेगा, पर्टिकुलर उसकी समस्त जाति का जहां पर बोध कराए आप उसे नहीं बदल सकते, ठीक है। जैसे एक शब्द ले लिया जाए पर्वत, क्या ले लिया जाए, पर्वत, ठीक। आप पर्वत शब्द को नहीं बदल सकते हैं, लेकिन उससे संबंधित किसी एक पर्वत का नाम आप बदल सकते हैं। जैसे, जैसे के टू है, के टू, गॉडविन ऑस्टिन के टू, इसका नाम बदल सकता है, है ना, हम के थ्री कर दें इसका नाम, कोई दिक्कत नहीं, ठीक। जैसे एक शब्द है यहाँ पर रामायण, ठीक, रामायण शब्द है, ठीक, रामायण एक पुस्तक का नाम है, एक भारतीय धार्मिक ग्रंथ है, इसका नाम हम दूसरा रख सकते हैं, बदल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। आपने देखा होगा उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री आदित्य, आदित्यनाथ जी, योगी आदित्यनाथ जी ने कई जिलों के नाम बदले हैं, ठीक। लेकिन जैसे जिला शब्द है ये नहीं बदलेगा, ये नहीं बदलेगा, लेकिन हम जैसे कह दें कोई भी जिला, कोई भी प्लेस का नाम है, कोई भी, जैसे, जैसे हम एक नाम ले लें उत्तर प्रदेश, ठीक, उत्तर प्रदेश, ये जिला नहीं है प्रदेश है। हो सकता है इसका नाम बदल कर हम क्या कर दें भैया, हम कर दें उत्तम प्रदेश कर दें, ठीक है, लेकिन प्रदेश शब्द तो प्रदेश ही रहेगा ना, जिला शब्द जिला ही रहेगा, नदी शब्द नदी रहेगा, उसको नहीं बदल सकते आप, लेकिन उसके एक एलिमेंट का नाम बदल सकते हैं। जैसे सरस्वती है तो हम उसका दूसरा नाम रख सकते हैं, गंगा है हम उसका दूसरा नाम रख सकते हैं, किसी व्यक्ति किसी प्लेस का नाम बदल सकते हैं, है ना। आपने देखा होगा कि हजरत हजरतगंज चौक का नाम क्या कर दिया गया, अटल चौक कर दिया गया। इकाना स्टेडियम का नाम बदल कर क्या कर दिया गया, अटल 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 बिहारी वाजपेयी स्टेडियम कर दिया गया। आपने कई नाम देखे होंगे, है ना।
इसी तरीके से आप पर्टिकुलर किसी एक प्लेस को बदल सकते हैं, व्यक्ति विशेष का नाम बदल सकते हैं, ठीक है। जिला शब्द जिला ही रहेगा, ठीक, जैसे उन्नाव जिला है, रायबरेली जिला है, संत कबीरदास, तो आप इनका नाम बदल सकते हैं, लेकिन जिला शब्द जिला ही रहेगा। तो जिनके नाम में परिवर्तन कर सकते हैं उन्हें हम क्या कहेंगे भैया, उन्हें व्यक्तिवाचक कहेंगे, ठीक। नंबर दो, दूसरी बात आएगी, जहां पर किसी एक का प्रयोग किया जाए, जहां एक का प्रयोग किया जाए, एक का प्रयोग किया जाए, प्रयोग किया जाए। देखो एक चीज यहाँ पे याद रखिएगा, यहाँ पर आपको सुनने में बड़ा अटपटा लग रहा होगा एक का प्रयोग कैसे किया जाए, तो उसकी संपूर्ण जाति का बोध न करा के किसी व्यक्ति विशेष या वस्तु विशेष की जहाँ पर बात की जाए वहाँ पर व्यक्तिवाचक संज्ञा होगा। जैसे कह दिया जाए, जैसे कहा जाए कि भैया पर्वत, तो भैया पर्वत तो बहुत ढेर सारे हैं ना, लेकिन हम उनमें से कह दें रॉकी पर्वत, ठीक, रॉकी कह दें, ठीक, हम कह दें हिमालय पर्वत, हिमालय कह दें। तो अब देखिए पर्वत कहने से तो विश्व के संसार के सभी पर्वतों का बोध हो रहा है ना, लेकिन रॉकी पर्वत पर्टिकुलर एक का नाम ले लिया हमने, ठीक। जैसे कह दिया जाए ग्रंथ, है ना, भैया ग्रंथ तो बहुत हैं, लेकिन अगर हम कह दिए रामायण, रामायण कह दें, ठीक, हम जैसे कह दें गीता कह दें, ठीक, इस तरह हम बाइबल कह दें, बाइबल कह दें, तो अब देखिए ग्रंथ का नाम लेने से तो संसार के सभी ग्रंथों का बोध हो रहा है ना, लेकिन पर्टिकुलर किसी एक का नाम ले लिया जाए, जैसे कह दिया जाए नदी, क्या कह दिया जाए नदी, तो नदी शब्द कहने से संसार की समस्त नदियों का बोध हो रहा है, लेकिन हम कह दें यहाँ पर गंगा, किसी एक का नाम ले लें, ठीक, जैसे कह दें यमुना, किसी एक का नाम ले लें, सरस्वती, सरस्वती, तो यह ये क्या है भाई, देखिए नदी कहने से संसार की समस्त नदियों का बोध हो रहा है, लेकिन गंगा यमुना सरस्वती कहने से किसी पर्टिकुलर एक नदी का बोध हो रहा है। तो जहाँ पर एक एलिमेंट का बोध होता है, एक ही व्यक्ति वस्तु स्थान का बोध होता है, वहाँ पर हम वहाँ पर क्या होगा, आपका व्यक्तिवाचक संज्ञा होगा। इतनी बात क्लियर हो गई होगी, है ना। अच्छा, इसमें हमने एक दो चीज़ें और ऐड करी थी, जैसे कह दिया जाए नंबर तीन, नंबर तीन पर जो विलुप्त प्राय हैं, जो विलुप्त प्राय, विलुप्त प्राय, जो विलुप्त प्राय हों या जिनका कोई अस्तित्व ना हो, जिनका कोई अस्तित्व ना हो, अस्तित्व ना हो, जिनका कोई अस्तित्व ना हो, जो विलुप्त प्राय हैं, जिनका कोई अस्तित्व। देखिए लड़का शब्द कभी नहीं खत्म होगा, जानवर शब्द कभी खत्म नहीं होगा, मनुष्य एक व्यक्ति के मरने से कोई भी संसार के समस्त प्राणी का क्या होगा, मृत्यु नहीं हो जाएगी। तो जो विलुप्त प्राय हैं, जिनके नाम में परिवर्तन हम कर सकते हैं, ठीक है, उन्हें हम क्या कहेंगे, उन्हें व्यक्तिवाचक संज्ञा हम कहेंगे। जैसे ये पेन शब्द है, अगर हम इसको हटा दें, जला दें, तो क्या संसार के जितने भी पेन हैं वो खत्म हो जाएंगे? नहीं। हाँ, जैसे अभी देखो, अभी सरस्वती की बात है, सरस्वती पर्टिकुलर एक नदी विलुप्त हुई है, है ना, व्यक्तिवाचक ही तो विलुप्त। क्या सरस्वती के विलुप्त होने से संसार की सभी नदियां विलुप्त हो गई? नहीं। तो जो विलुप्त प्राय हैं, जिनके नाम में परिवर्तन कर सकते हैं, ठीक है, जहाँ पर एक का प्रयोग किया जाए या जिनका कोई अस्तित्व ना हो, ऐसी संज्ञाएं हमेशा व्यक्तिवाचक संज्ञा के अंतर्गत हम उनको रखेंगे। इतनी बात क्लियर हो गई। तो अब कुछ ऐसी संज्ञाएं हम आपको बता रहे हैं जहाँ पर हमेशा क्या होती है उनमें, जहाँ पर भैया हमेशा उनमें आपको व्यक्तिवाचक संज्ञा मिलेगी, ठीक है। चलिए इसको लिख लीजिएगा, आप सभी लोग इसको लिख लीजिएगा। फिर इसको हम यहाँ से रेज कर रहे हैं, ठीक। अब हम आपको बताने जा रहे हैं कि कौन सी ऐसी संज्ञाएं हैं जो हमेशा, जिनको हम व्यक्तिवाचक संज्ञा के अंतर्गत रखेंगे, ठीक। देखिए कौन कौन सी संज्ञाएं जो व्यक्तिवाचक संज्ञा के अंतर्गत आएंगे। नंबर एक, सबसे पहले व्यक्ति विशेष का नाम, ठीक है, व्यक्ति विशेष, कोई भी व्यक्ति विशेष होगा हमेशा व्यक्ति विशेष का नाम, का नाम हमेशा क्या होगा, व्यक्ति विशेष का नाम। जैसे राम होगा, ठीक, जैसे श्याम हो गया, ठीक, जैसे सीता है, गीता है, गीता है, ये हमेशा क्या होगा, ये व्यक्तिवाचक संज्ञा के अंतर्गत आएंगे, पहली बात। नंबर दो, दूसरे नंबर पर हमेशा याद रखिएगा कोई भी देश का नाम, ठीक, तो यहाँ पर लिखेंगे देशों के नाम, देशों के नाम, देशों के नाम भैया हमेशा क्या है, देखिए एक एक हम पढ़ा रहे हैं पार्ट, अगर आप तक अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर से ज़रूर कर लीजिएगा। ये ऐसी हिंदी है ना कि प्रत्येक एग्ज़ाम में आपको मिलेगी, कोई भी, चाहे यूपीपी का एग्ज़ाम हो, चाहे वीडियो का एग्ज़ाम हो, चाहे सी टेट का एग्ज़ाम हो, चाहे यूपी टेट का एग्ज़ाम हो, प्रदेश स्तर की कोई भी परीक्षा जहाँ पर हिंदी पूछी जाती है, जैसे जीडी में लगभग लगभग बीस क्वेश्चन आते हैं, यूपीपी में सैंतीस प्रश्न आते हैं, यूपी टेट में तीस प्रश्न आते हैं, ग्राम विकास अधिकारी में पचास प्रश्न आते हैं, ठीक, जूनियर असिस्टेंट में भी पचास प्रश्न आते हैं, तो ज़रूर से ज़रूर आपको मिलेगा। जैसे कह दिया जाए भारत, ठीक, अमेरिका, अमेरिका, ठीक, जापान, जापान, ठीक, ये क्या हो गया भैया, देशों के नाम हो गए। इतनी बात क्लियर हो गई। नंबर तीन, नदियों के नाम, नदियों के नाम, जैसे गंगा, यमुना, सरस्वती, सरस्वती और कह दिया जाए कि झेलम, ये नदियाँ हो गई। इतनी बात की, इतनी बात क्लियर हो गई। इसके बाद शहरों के नाम, नंबर चार, शहरों के नाम, शहरों के नाम, जैसे कह दिया जाए कानपुर, कानपुर, ठीक, जैसे कह दिया जाए राय बरेली, कोई भी शहर का नाम हो, जैसे कह दिया जाए मुंबई, मुंबई, ठीक, लखनऊ, लखनऊ, ये, ठीक, शहरों के नाम। देखिए देखिए शहर के, शहर में कौन सी संज्ञा है? शहर में जातिवाचक संज्ञा। नदी शब्द में कौन सी संज्ञा है? जातिवाचक संज्ञा। देश शब्द में कौन सी संज्ञा है? जातिवाचक संज्ञा। व्यक्ति में कौन सी संज्ञा है? व्यक्ति शब्द में जातिवाचक। अब देखो देश तो बहुत ढेर सारे हैं ना, लेकिन एक देश का नाम लेंगे तो व्यक्तिवाचक होगा। नदी बहुत ढेर सारी है, एक, एक नदी का नाम लेंगे तो व्यक्तिवाचक होगा। शहर बहुत ढेर सारे हैं ना, एक शहर का नाम लेंगे तो वो क्या होगा भैया? हमेशा व्यक्तिवाचक होगा। नंबर पाँच, नंबर पाँच है, अगर कोई भी धार्मिक ग्रंथ है, धार्मिक, धार्मिक ग्रंथ का नाम, ग्रंथ का नाम हमेशा क्या होगा? व्यक्तिवाचक होगा। अभी हमने जैसे बताया बाइबल, बाइबल, गीता, इस तरीके से, ठीक। आगे बहुत ढेर सारे ग्रंथ हैं, जैसे सागरों के नाम, नंबर छः, सागरों के नाम, सागरों के नाम, ठीक, सागरों के नाम, जैसे लाल सागर, ठीक, पीला सागर, हिंद सागर, इस तरीके। सागर तो बहुत बहुत ढेर सारे हैं ना। और जैसे और कौन सा हो सकता है? प्रशांत सागर, प्रशांत महासागर है, महासागर, ठीक, इस तरीके से। झीलों के भी नाम आपको मिल सकते हैं, ठीक। इसके बाद नंबर सात, पर्वतों के नाम। देखिए अब हम पूरा पूरा नहीं लिखेंगे, शॉर्टकट में लिखे दे रहे हैं। पर्वतों के नाम और झीलों के नाम। देखो झील शब्द में झीलों के नाम ऐसे लिखेंगे ना, ठीक। पर्वतों के रॉकी पर्वत, एंडीज पर्वत, एटलस पर्वत, इस तरह। झीलों के नाम वुलर झील है, कैस्पियन सागर झील है, ऐसे जितने भी झील हैं, झीलों, झील सब, झील तो बहुत ढेर सारी है ना, पर्वत बहुत ढेर सारी है ना, तो पर्वतों के नाम में हमेशा व्यक्तिवाचक संज्ञा होगा, ना कि पर्वत में।
झील, हम जैसे कहते हैं भैया, हम एक शब्द यहाँ पर कहते हैं, ऐसे कहते हैं कि देखो कैसे हम कहते हैं झील, झील तो बहुत ढेर सारी है ना, लेकिन कहते हैं वुलर झील, ऐसे वुलर झील ये कहाँ की है? जम्मू कश्मीर की है। तो इसमें कैसी संज्ञा? व्यक्तिवाचक संज्ञा। झील में जातिवाचक, जबकि इसमें कैसी संज्ञा? अब जैसे पर्वत शब्द है, ऐसे पर्वत तो बहुत ढेर सारे हैं ना, लेकिन कह दिया जाए रॉकी पर्वत, ऐसे, ठीक है, जैसे कह दिया जाए हिमालय पर्वत, है ना, विंध्याचल पर्वत, इस तरीके से। जैसे कह दिया जाए पुस्तकों के नाम, ऐसे पुस्तक, पुस्तक तो बहुत ढेर सारी है ना, लेकिन कह दिया जाए रामायण, ऐसे कह दिया जाए रामायण कह दिया जाए, जैसे कह दिया जाए गीता कह दिया जाए, विंग्स ऑफ फायर कह दिया जाए, तो पर्टिकुलर जो किसी एक व्यक्ति विशेष का जहाँ पर बोध होता है वहाँ पर भैया हमेशा क्या होगा? व्यक्तिवाचक संज्ञा होगा। इतनी बात क्लियर। चाहे ग्रह, ग्रहों के नाम है, नक्षत्रों के नाम है, अगर ये भी आपको मिल जाते हैं, जैसे कह दिया जाए, इंपॉर्टेंट देखिएगा, जैसे कह दिया जाए ग्रहों के नाम है, ग्रहों के नाम, ग्रहों के नाम मिल जाए, या फिर आपको नक्षत्रों के नाम मिल जाए, नक्षत्रों के नाम मिल जाए, ठीक है। कोई भी अंतर्राष्ट्रीय जातियों के नाम, अंतर्राष्ट्रीय जाति, अंतर्राष्ट्रीय जाति अगर है, जैसे भारत में रहने वाला भारतीय कहलाएगा, जापान में रहने वाला जापानी कहलाएगा, अमेरिका में रहने वाला अमेरिकी। जैसे भारतीय शब्द कह दिया जाए, एक शब्द है कौन सा आपका? भारतीय शब्द है, है ना। आपको लगता होगा भारतीय का मतलब तो सम-, समस्त भारत में रहने वाले व्यक्तियों की बात हो रही, नहीं। अगर देश के परिप्रेक्ष्य की बात करी जाए तो भारत में रहने वाला भारतीय होगा, ठीक। अगर कह दिया जाए जापानी, ठीक ऐसे, तो जापानी शब्द का मतलब क्या होगा? जापान एक है, जापान में रहने वाला जापानी होगा, इसे कहते हैं अंतर्राष्ट्रीय जाति। त्योहारों के नाम अगर आपको मिलते हैं, कौन से नाम भैया? अगर आपको त्योहारों के नाम मिल जाए, ठीक, त्योहारों के नाम, त्योहारों के नाम में भी व्यक्तिवाचक संज्ञा है, ठीक। ये बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, आता है कि भैया ये बताओ कि होली में कैसी संज्ञा है, ऐसे दिवाली में कैसी संज्ञा है, ये होली दिवाली में कैसी संज्ञा है, तो हमेशा याद रखना होली हो, उनके नाम, त्योहारों के नाम में हमेशा कैसी संज्ञा होती है, हमेशा व्यक्तिवाचक संज्ञा हो जाएगी। कोई भी ऐतिहासिक युद्ध है, ठीक, कोई भी, कोई भी ऐतिहासिक युद्ध है तो उसमें भी हमेशा व्यक्तिवाचक संज्ञा होगी। जैसे आ जाए पानीपत का युद्ध, पानीपत का युद्ध, ऐसे पानीपत का युद्ध, ठीक। जैसे आ जाए खानवा का युद्ध, ठीक है, तराइन का युद्ध। देखो ऐतिहासिक युद्ध तो बहुत ढेर सारे हुए, युद्ध तो बहुत हैं, लेकिन व्यक्ति उसमें पर्टिकुलर किसी एक युद्ध का आप नाम ले लीजिए तो वो क्या हो जाएगा, व्यक्तिवाचक संज्ञा। तो व्यक्तियों के नाम, देशों के नाम, नदियों के नाम, शहरों के नाम, धार्मिक ग्रंथों के नाम, पर्वतों के नाम, सागरों के नाम, महीनों के नाम, ठीक है, जिलों के नाम, ग्रह नक्षत्रों के नाम, त्योहारों के नाम, समाचार पत्रों के नाम, हमेशा इसमें क्या होती है भैया? व्यक्तिवाचक संज्ञा होगी। तो इस वीडियो को आप सभी लोग पूरा देखेंगे, उम्मीद है कि आपको पूरा समझ में आया होगा। ठीक, अगर समझ में नहीं आता है तो कमेंट बॉक्स में मैसेज करेंगे। अगर आप अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।